हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका YouTube channel thesecretofinvesting में। दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं 5 STOCK के बारे में जो कि 2022 में हम लोगों को काफ़ी बड़े RETURN बना के दिखा सकते हैं। तो अगर आप लोगों के पास ऑलरेडी STOCK है तो आप लोगों को यहाँ पे बेचने की ज़रूरत नहीं है, या फिर अगर आप लोग कुछ नया INVESTMENT करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप लोग इन 5 STOCK पे फोकस बना के चल सकते हैं। देख सकते हैं जनवरी 10 आज का ही आर्टिकल आपको ये देखने को मिलेगा और बहुत सारे ब्रोकरेज फर्म्स की तरफ से ये 5 STOCK आपको रिकमेंड किए जा रहे हैं। तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए कौन से 5 STOCK जानने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहला STOCK आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ग्रासिम इंडस्ट्री। टारगेट प्राइस 2050 का है, अपसाइड मोमेंटम 36% के राउंड ये STOCK आपको दिखाता हुआ नजर आ सकता है। मोतीलाल ओसवाल जी को यहाँ पे जो फाइनेंशियल सर्विस है उनकी तरफ से आपको ये टारगेट प्राइस आता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं बताया गया है स्ट्रॉन्ग बैलेंस शीट है ग्रासिम इंडस्ट्री की, डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रो होता हुआ नजर आ रहा है पेंट सेगमेंट का। साथ ही साथ मोतीलाल ओसवाल जी ने कहा है कि यहाँ पे बिजनेस जो है वो काफ़ी बड़ी तेज़ी से आपको बढ़ता हुआ नजर आ सकता है। तो डेफिनेटली ये कंपनी आप लोगों को नज़र में बना के रखनी चाहिए। दूसरा STOCK आरती इंडस्ट्री आप लोग यहाँ पे फोकस में रख सकते हैं। आज के दिन काफ़ी बढ़िया रैली बनती हुई नजर आई। इस STOCK में भी 1345 के टारगेट आपको देखने को मिलेंगे। यस सिक्योरिटी की तरफ से आपको ये टारगेट आते हुए नजर आ रहे हैं। इनका जो एक्सपेक्टेशन है कि आने वाले 6 सालों में ये कंपनी लगभग 2.5 से 3.5 गुना के आसपास की कैपेसिटी को बढ़ा देगी, जिसके चलते कंपनी का रेवेन्यू बढ़ेगा, प्रॉफिट बढ़ेगा और आप लोगों को STOCK के प्राइस में भी काफ़ी तेज़ी से ग्रोथ देखने को मिलेगी। तीसरे STOCK की बात करें तो आप लोगों को यहाँ पे नज़र रखनी है एसआरएफ के STOCK पे। बहुत बड़ा मल्टी बैगर STOCK है, हमेशा इसमें कोई ना कोई ब्रोकरेज हाउस, कोई ना कोई एनालिस्ट इस पर बाय रेटिंग दिखाता रहता है। और यहाँ पे भी आप लोग देख सकते हैं लगभग 22% की तेजी आती हुई नजर आ सकती है। टारगेट प्राइस 2955 के आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पे आप लोग अगर देखा जाए कि इसकी तरफ से बाय रेटिंग आती हुई नजर आ रही है तो वो आपको देखने को मिलेगी यस सिक्योरिटी की तरफ से। देख सकते हैं the brokerage initiate coverage on a stock with a buy rating, it sees SRF competition in a fluorination additional growth. मतलब कि यहाँ पे जो CHEMICAL सेक्टर कामकाज है एसआरएफ का वो काफ़ी तेज़ी से ग्रोथ करता हुआ नजर आ सकता है। तो यहाँ पे आप लोगों को एसआरएफ में भी नज़र बना के रखनी है, मौका मिले तो खरीदारी करके भी चल सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं चौथा STOCK ग्लैंड फार्मा लगभग 16% की अपसाइड मोमेंटम दिखा सकता है। टारगेट प्राइस 4556 के आसपास के आपको देखने को मिलेंगे। तो इस STOCK पे भी बाय रेटिंग आती हुई नजर आ रही है। डेफिनेटली काफ़ी तेज़ी से यहाँ पे वॉल्यूम ग्रोथ आता हुआ नजर आ रहा है और आने वाले टाइम में बिजनेस भी काफ़ी तेज़ी से ग्रो होता हुआ नजर आ सकता है। तो ग्लैंड फार्मा को भी आप लोग नज़र बना सकते हैं और इसको भी बाय करके चल सकते हैं। लास्ट STOCK की बात करें तो एल ए ओपाला आर जी को आप लोगों को बाय करके चल सकते हैं। अपसाइड मोमेंटम 23%, टारगेट प्राइस 520 के आसपास देखने को मिलेंगे। यहाँ दोस्तों ये सारे ही STOCK जो मैंने बताए ये बहुत बड़े-बड़े ब्रोकरेज हाउस की तरफ से आपको रिकमेंड किए जा रहे हैं। तो डेफिनेटली आप लोग इन पांचों STOCKS पे नज़र बना के चल सकते हैं। अगर आने वाले टाइम में मार्केट में वीकनेस होती है और इन STOCKS में आपको गिरावट देखने को मिलती है तो आप लोगों को सबसे पहले इन्हीं STOCKS में बाइंग करने के बारे में सोचना है, क्योंकि यहाँ पे आप लोगों को काफ़ी तेज़ी से पोटेंशियल देखने को मिलेगी और काफ़ी हैवी वॉल्यूम के साथ बाइंग भी आती हुई नजर आ सकती है। आई होप काफ़ी हेल्पफुल होगा आपके लिए ये वीडियो। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर सकते हैं। चैनल फर्स्ट टाइम हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।